हमारे घर में अगर छोटी मोटी पार्टी है या evening snacks में चाय के साथ हमें कुछ खाना है, ये Sweet Corn tikki सबके साथ बिल्कुल परफेक्ट जाएगी और बनाने में भी बहुत आसान है। तो आइए देखते हैं।
स्वागत है आपका Reemas north and south kitchen में। तो आइए आज की रेसिपी को हम शुरू करते हैं।
Sweet corn tikki बनाने के लिए मैंने एक कप Sweet Corn लिया है। ये कच्चा Sweet Corn है, बॉईल किया हुआ नहीं है। एक कप उबला आलू लेंगे, मैश किया हुआ। इसको मैंने कद्दूकस से ग्रेट कर लिया है। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज, वन फोर्थ कप हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ता, एक हम इसमें डालेंगे Green Chilli. Green Chilli अगर आपको चाहिए तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, आधा चम्मच हम डाल देंगे धनिया पाउडर इसमें, आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे red chilli powder, one four teaspoon हम इसमें डालेंगे Garam Masala. इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थ्री टेबल स्पून भरकर Breadcrumbs. Salt डाल देंगे टेस्ट के अनुसार। सभी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से हाथों से आप मसलते हुए मिक्स कर लें। ये Sweet Corn टिकिया बनाने में बिल्कुल आसान है, कुछ भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने अभी इसमें कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर दिया है, टू टेबल स्पून भरकर। मैं स्टार्टिंग में डालना भूल गई, इसलिए मैंने बाद में इसमें ऐड कर दिया है। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। हम इसको देंगे शेप। हाथों में मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है जिससे कि हाथों में ये ना चिपके। थोड़ा सा आप पोर्शन ले लें इस तरीके से। हाथों में राउंड करते हुए जो शेप आपको देना है वो शेप आप दे सकते हैं। कटलेट का भी शेप दे सकते हैं इसको आप, और टिकिया का भी शेप दे सकते हैं। राउंड शेप में भी आप इसको बना सकते हैं। इस तरीके से देखिए मैंने इसको शेप दे दिया है टिकिया के आकार का। बहुत इजी है बनाना इसे, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी बनाने में। मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। इस तरीके से आपको बनाना है, बहुत ही आसान है बनाने के लिए और हाथों में भी बहुत ज़्यादा नहीं चिपकता है। हल्का सा अगर आप ऑयल लगा लेंगे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होती है बनाने में। ये देखिए इस तरीके से आप इसको शेप दे दें। दूसरी भी Sweet Corn टिकिया हमारी बन गई है, ये देखिए। इसी तरह से हम सभी Sweet Corn की टिक्की को बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए मैंने सभी Sweet Corn tikki बना लिया है। हम चलते हैं इसको फ्राई करने के लिए। फ्राई करने के लिए मैंने पैन रख दिया है गैस पर गर्म होने के लिए। इसमें हम डाल देंगे ऑयल। ऑयल हल्का सा गर्म होने के बाद, ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट होना चाहिए। और जितनी टिक्की इसमें आ जाए उतनी आप ऐड कर दें और तुरंत हम इसको नहीं पलटेंगे। एक तरफ अच्छा कलर आ जाएगा तब हम इसको टर्न करेंगे। अगर हम तुरंत टर्न करेंगे तो ये टूट भी सकती है। केयरफुली आप इसको टर्न करें इस तरीके से। ये देखिए बहुत आसानी से पलट जाती है और चिपकती भी नहीं है। अगर आप नॉन स्टिकी में बनाएँगे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए, मैंने दूसरी साइड भी इसको पलट दिया है और ये दूसरी साइड से भी अच्छी सी गोल्डन कलर आ गया है इसका। दोनों साइड हम अच्छे से सेक लेंगे, फिर हम इसको एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे कि जो भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। ये देखिए, इस तरीके से हम सारी टिकिया को बनाकर रेडी कर लेंगे। चलते हैं हम इसको सर्व करने के लिए। गर्मा गर्म Sweet Corn tikki हमारी रेडी हो गई है। आप इसे चटनी के साथ या चाय के साथ खा सकते हैं। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ, बिल्कुल परफेक्ट बनी है ये। रेसिपी आपको कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इस रेसिपी को शेयर करिएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.